Welcome students, this is reasoning lecture no.3 और आज का हमार टॉपिक है counting triangles तो counting triangles भी examination point of view से उतना ही important है जितना की lecture no.1 और lecture no.2 तो आज की इस वीडियो में हम cover करेंगे इसकी vertical form, horizontal form में कैसे find करेंगे number of triangles को then vertical and horizontal दोनों साथ में हो then symmetrical figure, then triangles in squares and rectangles then when inner triangle touches all the sides of triangle then last में हम cover करेंगे SSC previous years इसलिए ये ये वीडियो बहुत important होने वाली है इस वीडियो को end तक जरूर देखें तो चलते हैं type no.1 vertical form के example no.1 पर यहां आपको given है एक triangle और इस triangle को एक vertical line क्या कर रही है divide कर रही है दो पार्ट में अब इस दोनों पार्ट को हमने क्या कर लेना है numbering कर देनी है 1 and 2 and simply इनको क्या कर देना है add कर देना है अब add करने के बाद क्या आ जाएगा 1 plus 2, 3 ये क्या होंगे इसमें total triangles then बढ़ते हैं second example पर इसमें भी आपको क्या कर लेना है basis कितने division है 3 division है basis के तो 1, 2 and 3 और simply क्या कर देना है इनको add कर देना है क्या आ जाएगा 6 तो ये क्या होंगे total number of triangles in this figure then बढ़ते हैं third की तरफ same वो ही कर देना है 1, 2, 3, 4, 5 इनको क्या कर देना है add कर देना है add करने के बाद क्या आ जाएगा 15 number of triangles कितने होंगे इस figure में 15 तो चलते हैं type number 2 horizontal form के example number 1 पर यहाँ पर आपको एक triangle given है और इस triangle को एक horizontal line divide कर लिए ठीक है तो इसमें number of triangles कितने होंगे आपको क्या करना है जो horizontal line है इसको तो count करना ही है और किसको count करना है जो base पर है इसको भी हम count करेंगे तो इसमें कितने होरिज़ोंटल lines हो गई 2 हो गई 1 and 2 तो इसका मतलब number of triangles भी कितने होंगे 2 ही होंगे तो number of triangles इस cases में कितने होते है number of triangles equal to number of horizontal lines आपको simply क्या कर लेना है horizontal lines काउंट कर लेना है जितने lines होंगी उतने ही क्या होंगे number of triangles तो second figure में कितने होंगे 1, 2, 3, 4 और third figure में कितने होंगे 1, 2, 3, 4, 5 number of triangles कितने होंगे इसमें 5 तो चलते हैं type number 3 जब आपको vertical and horizontal lines एक ही figure में given हो तो number of triangles कैसे find करते हैं चलिए देखिए example number 1 से देखते हैं यहाँ पर आपको एक triangle given है यह हो गई आपकी horizontal line और यह हो गई vertical line तो हमेशा ऐसे questions को solve करने के लिए हमारे पास दो method होते हैं तो first method से पहले हम करते हैं first method solve करेंगे क्या होगा? यह क्या हो रहा है? इस base का division दो पार्ट में हो रहा है 1 and 2 तो यहाँ पर कर लेते हैं numbering यह भी एक triangle है और इसका भी base divide हो रहा है 1 and 2 में अब इनको add करेंगे तो कितना आ गया? 3 और इन दोनों को add करेंगे तो कितना आ जाएगा? 3 तो 3 प्लस 3 कितना हो गया? 6 तो यह हो गया हमारा first method number of triangles कितने हो गया? 6 second method में आपको क्या करना है? आपको कर लेना है सिर्फ base count 1 और 2 base की numbering करेंगे 1 प्लस 2 कितना हो गया? 3 then उसको multiply कर देंगे number of horizontal line से horizontal line कितनी है? इसमें 1 and 2 तो 3 into 2 कर देंगे कितना आ जाएगा? 6 इस method से भी same answer आ रहा है तो चलते है example number second पर यहाँ पर आपको करना है 1, 2 and 3 1 प्लस 2 प्लस 3 कितना हो गया? 6 then उसको multiply कर देता हूँ number of rows से यानि कि horizontal line से 1 and 2 6 into 2 कितना हो गया? 12 number of triangles कितना हो गया? 12 then चलते है example number 3 पर then 1, 2, 3 इसमें भी numbering कर दी हमने 1 प्लस 2 प्लस 3 कितना हो गया? 6 then number of horizontal line कितनी होगी? इसमें 1, 2 and 3 तो 6 into 3 कितना हो गया? 18 number of triangles कितना होगी इस figure में? 18 तो चलते हैं type number 3 के कुछ special cases पर example number 1 देख लेते हैं यहाँ पर आपको एक figure given है इसकी क्या करना है? सेम उसी तरीके से numbering करनी है basis की numbering करेंगे 1, 2, 3, then 4 यह base की numbering कर लिया हमने अब यहाँ पर एक base और मिल रहा हमें एक horizontal line और मिल दिये इसकी भी सेम ऐसी करेंगे 1, 2 and 3 then उपर एक और 1, 2 then उपर एक और 1 and 2 इनको simply क्या कर लेना है? जैसे हम पहले कर रहे थे? add कर लेना है 1 plus 2 plus 3 plus 4 base add हुआ तो हो गया 10 प्लस इसके उपर बढ़ेंगे 1 plus 2 plus 3 कितना हो गया? 6 then 6 add कर देंगे then उपर 3 plus 3 6 हो गया कितना हो गया total? 10 plus 6 plus 6 22 तो number of triangles कितना हो गया? इस figure में 22 चलिए चलते हैं example number second पर यहाँ पर base count कर लेंगे 1, 2, 3, 4, then 5 यह हो गया 15 plus 1, 2, 3 then यह हो गया 6 then उपर 1, 2, 3 यह भी हो गया 6 then उपर 1, 2, 3, 4, 5 यह कितना हो गया? 15 तो कितना हो गया total हमारे triangle? 15 plus 15, 30 30 plus 12, 42 तो number of triangle इस figure में कितना हो गया? 42 तो चलते हैं type number 4 symmetrical figures पर symmetrical figure होती ही क्या है? जो सभी side से same नजर आती है example number 1 देखते हैं इसका यहाँ पर आपको एक symmetrical figure given है यहाँ base देखिए कितनी division हुए हैं इसके? 1, 2 and 3 तो हम इसको let कर लेते हैं n की value क्या है? हमारी 3 है तो number of triangles जो find करेंगे उसके लिए आपको एक formula है n n प्लस 2 bracket 2n प्लस 1 अपॉन में 8 तो n की value हमें पता चल चुकी है 3 है तो 3 यहाँ पर put कर देंगे तो value क्या आजाएगी? 3, 3 प्लस 2 5 2 इंटो 3 6 प्लस 1 7 अपॉन में 8 3 इंटो 5 15 15 इंटो 7 105 अपॉन में 8 इसका मतलब जो आएगा वो 3.12 होगा और number of triangles जो आप मानेंगे वो क्या होगा? round off करके 13 चलते हैं example number second पर यहाँ पर देखें n की value क्या होगी हमारी? 1, 2, 3 and 4 तो n क्या आएगा यहाँ पर? n इक्वल टू 4 और formula आपके पास यह given है n n प्लस 2 2n प्लस 1 अपॉन में 8 तो value जो रखेंगे वो क्या आएगा? 4 4 प्लस 2 6 इंटो 6 कर देते हैं 4 तूज आ 8 प्लस 1 9 इंटो 9 कर देते हैं अपॉन में 8 then cross करते हैं 4 1s are 4 2s are then 2 3 तो 9 3s are 27 तो number of triangles इस figure में कितने होंगे? 27 चलते हैं type number 5 triangles in squares और rectangle यानि कि अगर आपको squares या rectangle में triangle given हो तो number of triangle कैसे find करते हैं? तो यहाँ पर आपको एक square है यहाँ simply आपको क्या करना है? same numbering कर लिए हमें 1, 2, 3, and 4 कितने triangle count कर लिए हमें यहाँ पर? 4 कर लिए अब simply आपको इस 4 को क्या कर देना है? 2 से multiply 4 2s are 8 तो number of triangle इस figure में कितने होंगे? 8 होंगे same यहाँ पर करना है हमें 1, 2, 3, 4, 5, 6 तो इस 6 को क्या कर देना है? 2 से multiply 6 2s are 12 number of triangle क्या होंगे? 12 होंगे then last figure में same 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 तो 8 into 2 16 तो number of triangles कितने होंगे? 16 तो चलते हैं type number 5 के कुछ और examples पर इसमें आपको given है squares और rectangles को join किया हुआ है और find करने को बोला है number of triangles तो previous case में हमने क्या किया था? numbering की तीन की 1, 2, 3, 4 तो इसकी अगर number of triangles हम इस figure में निकालें तो number of triangles कितने होंगे? 4 into 2 8 और इतने ही इसमें होंगे 8 plus 8, 16 अब यहाँ पर देखें जितने joints हैं 2 rectangles कैसे join हो रहे? 2 points से join हो रहे तो उन points को कर लेना है यहाँ पर add 16 plus 2 कितना हो गया? 18 तो number of triangles इस figure में कितने होंगे? 18 होंगे next figure देखते हैं इसमें कितने होंगे हमारे? 8 यहाँ पर भी 8 यहाँ पर भी 8 24 तो ऐसे ही हो गया अब देखें points कितने हैं? joints कितने हैं? 2 यहाँ पर हैं और 2 यहाँ पर हैं तो 4 यह हो गया तो कितने number of triangles होगे हमारे इस figure में 28 तो third example लोगो देख लेते हैं यह कुछ different है यहाँ पर देखें यह 8 होगे हमारा then इस figure में 8 then इस figure में 8 तो number of triangles यहाँ पर वैसे तो 24 होगे अब joins count करेंगे 1 2 plus 2 कर दिया then यहाँ पर भी 2 join अब इसको आप यह न सोचें कि यहाँ पर एक count हो गया तो हम इसको next joining में count नहीं करेंगे यहाँ पर भी हमें क्या करना पड़ेगा इसको count करना पड़ेगा तो 2 plus 2 यहाँ पर हम लेंगे then एक triangle और बन रहा है यहाँ पर कौन सा this one यह बड़ा triangle यहाँ पर एक हमारा extra मिल रहा है तो plus 1 हमें add और करना पड़ेगा इसमें तो यह कितने हो जाएंगे 29 number of triangles तो यह थे इसके special cases चलते हैं type number 6 पर when inner triangles touches all the sides of the triangle example number 1 देखते हैं यहाँ पर क्या कर रहा है inner triangle कौन सा है यह वाला हमारा यह touch कर रहा है triangle की सभी sides को तो इस cases में आपको क्या करना है same वही numbering करनी है 1, 2, 3 and 4 अब 4 तो हमारे यह triangle होगे plus 1 कौन सो हुआ यह बाहर वाला triangle तो plus 1 हम यहाँ पर add करके number of triangles क्या कर लेंगे find कर लेंगे कितने होगे इस figure में 5 then example नब पर second देखते है अब यह same figure देखिए यहाँ पर अंदर बनी हुई है यह वाली तो 4 तो यह हो गए plus अब यह triangle इस triangle को touch कर रहा है अंदर वाला तो यह plus 4 then plus 1 कौन सा होगा यह बाहर वाला triangle हम इसमें add करेंगे तो number of triangle जो total हो जाएंगे वो कितने हो जाएंगे 9 तो इसके कुछ special cases है वो भी देख लेते हैं तो चलते है special case के example number 1 पर यहाँ पर देखिए एक figure given है इस figure के हमने number of triangles find किये थे कैसे 1, 2, 3, 4 4 plus 1 करके कितने find किये थे 5 लेकिन special case में क्या होता है यहाँ पर एक division हो गए यहाँ पर इन triangles के division हो गए तो number of triangles जो find होंगे वो कितने होंगे 1, 2, 2 division यहाँ पर है 2 division यहाँ पर है और 2 division यहाँ पर है तो total कितने add हो जाएंगे यहाँ पर 6 add हो जाएंगे तो number of triangles जो बनेंगे वो कितने होंगे 11 अब इस figure में same, यह figure हम count कर चुके हैं, 4 plus 4 plus 1, 9 count कर चुके हैं पहले, अब इसका यहाँ पर हमने division कर दिया, 2 plus 2 plus 2, 6, तो number of triangle जो total हो जाएंगे, वो कितने हो जाएंगे, 15, तो चलते हैं इस वीडियो के last part पर, SSE previous years, question number 1, यह आपको figure given है, number of triangles find करने, तो same हम कर चुके हैं, square है, और number of triangles हमने कैसे find किये थे squares में, numbering करके, अब यह जो square है, अब इसमें अगर हम numbering करेंगे, तो कितने आएंगे, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, तो 8 into 2 क्या, 2 करते थे हम, 8 into 2, 16, अब अंदर 1 और square बना हुआ है, तो यहाँ पर भी हम same वोई numbering करेंगे, 1, 2, 3 4, 5, 6, 7, 8, तो 8 into 2 यहाँ पर भी करके कितना आजाएगा, 16, and 16 plus 16 कितना हो जाएगा, 32, तो इस figure में number of triangles कितने होंगे, 32, question number 2 देखते हैं, figure आपको given है, यह वाली, अब यहाँ देखेंगे, यह square है, इस square के हम number of triangles find करनेंगे, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, तो 8 into 2, 16, इस figure में तो होग 16, अब यहाँ पर आपको एक triangle भी जोड़ा हुआ, square में, तो triangle को कैसे find करते हैं, यहाँ 1 और 2 दो division है, 1 और 2 हमने first case में किया था, 1 plus 2, 3, तो यहाँ पर हम करेंगे, plus 3, तो यह होगे हमारे 19, कुछ और triangle यहाँ पर हैं, कौन से हैं, यह वाला triangle, एक यह वाला triangle, और एक के नी total हो कितने होंगे, 21, that's all for today, thank you so much for watching the video.